मैं doctor Amit Sharma, associate professor botany, LBS government college Kotputli. आज हम इफेड्रा के तने का स्ट्रक्चर, आंतरिक संरचना किस प्रकार की होती है, इसका बारे में बात करेंगे। जैसा कि हमने पहले लेक्चर में देखा था कि इफेड्रा का जो स्पोरोफाइट है, जो तना है, वो हरा होता है। पत्तियां यहाँ पर जो नॉर्मल पत्तियां हैं, सामान्य पत्तियां नहीं होती, शल्कपत्र होते हैं और तना हरा होता है। प्रकाश संश्लेषण का काम यही करता है। तो तने की हम बात करते हैं। तना जो है उसको हम तीन भागों में विभाजित कर सकते हैं, रहता है तीन भागों में: बाह्य त्वचा, एपिडर्मिस, फिर कॉर्टेक्स और <clears throat> उसके बाद इसका रंभ। बाह्य त्वचा की हम बात करें तो बाह्य त्वचा सबसे बाहर की जो लेयर है वो है <clears throat> जो एक स्तरीय परत होती है। इनकी जो भित्ति है कोशिकाओं की, ये मोटी होती है और क्यूटिकल से ढकी हुई होती है। इसका जो बाह्य भाग है तने का, उसमें अनेक हमको उभार दिखाई देते हैं और गर्त दिखाई देती हैं। एक समान चिकना या गोल नहीं होता, इसमें उभार और गर्त हमको <clears throat> दिखाई पड़ते हैं। और तने के भाग में हमको स्टोमेटा भी दिखाई पड़ते हैं। स्टोमेटा यहाँ पर हमको दिखाई पड़ते हैं बाह्य त्वचा के अंदर। जो उभार हैं बाह्य त्वचा के, उसके नीचे हमको दृढ़रोध की कोशिकाओं की स्क्लेरेन्काइमा की जो सेल्स हैं, दृढ़रोध की कोशिकाएं जो हैं उनके समूह पाए जाते हैं, जो कि हाइपोडर्मिस का निर्माण करते हैं और तने को एक मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रदान करते हैं। दूसरा भाग जो है वो कॉर्टेक्स है। कॉर्टेक्स दो क्षेत्रों में विभेदित होता है, आउटर कॉर्टेक्स और इनर कॉर्टेक्स। आउटर कॉर्टेक्स की अगर हम बात करें तो इसमें पैलिसेड सेल्स पाई जाती हैं। जो पैलिसेड कोशिकाएं हैं वो यहाँ पर पाई जाती हैं और पैलिसेड सेल्स जो हैं दो तीन परतों से मिलकर बनी हुई होती हैं। दो तीन परतें पैलिसेड की पाई जाती हैं और इनके अंदर कोई इंटरसेलुलर स्पेस या अंतर अंतराकोशिकीय अवकाश वो नहीं पाए जाते।
इसके ठीक नीचे इनर कॉर्टेक्स होता है और ये जो इनर कॉर्टेक्स है, ये वाला भाग, ये स्पॉन्जी पैरेन्काइमा से मिलकर बना होता है। इसकी भी दो तीन परतें पाई जाती हैं और इन ये जो कोशिकाएं हैं ये गोल होती हैं या अंडाकार होती हैं और इन कोशिकाओं के बीच में अंतरकोशिकीय स्थान पाए जाते हैं। अंतरकोशीय अवकाश जो हैं वो इसके अंदर पाए जाते हैं। इन दोनों प्रकार की कोशिकाओं में क्लोरोप्लास्ट की बहुत अधिक मात्रा पाई जाती है। <clears throat> तो क्योंकि हमने जैसा पहले कहा, यहाँ पर सामान्य पत्तियाँ नहीं पाई जाती और प्रकाश संश्लेषण का कार्य तना ही करता है, तो इसलिए कॉर्टेक्स जो है तने का वो बीजाणुद्भिद का एक प्रमुख प्रकाश संश्लेषी भाग है। और कॉर्टेक्स के सबसे अंदर की जो परत है वो एंडोडर्मिस बनाती है, परंतु ये यहाँ पर स्पष्ट नहीं होती। इसके अंदर पेरिसाइकिल की भी एक परत होती है, फिर पेरिसाइकिल भी इसके अंदर पाई जाती है। अंदर अगर हम चलें रंभ की तरफ तीसरे भाग में, तो वो संवहन क्षेत्र है जिसमें कि संवहन पूल पाए जाते हैं और जो डाइकॉट तने के अंदर जिस तरह से होते हैं उस प्रकार से यहाँ पर भी जो संवहन पूल हैं, ये संवहन पूल है, ये एक वलय के अंदर स्थित होते हैं। प्रत्येक संवहन पूल जो है वो कंजोइंट, कोलेटरल और एंडार्क प्रकार का होता है। जाइलम और फ्लोएम के बीच कैम्बियम की एक पतली पट्टी यहाँ पर पाई जाती है। जाइलम के अंदर ट्रैकीड्स और वेसल्स और जाइलम पैरेन्काइमा पाया जाता है। तो इफेड्रा जो है इसके अंदर वाहिकाओं की जो उपस्थिति है वो इसका एक प्रमुख लक्षण है, जो कि आवृत बीजी पौधों से समानता इसकी दर्शाते हैं। दोनों जो समूह हैं उनके अंदर वाहिकाओं की उत्पत्ति अलग प्रकार से होती है, परंतु वाहिकाएँ जैसे कि और एंजियोस्पर्म्स में पाई जाती हैं उसी प्रकार की वाहिकाएँ नॉर्मल जो जिम्नोस्पर्म्स हैं उनमें अनुपस्थित होती हैं, पर इफेड्रा के अंदर पाई जाती हैं। फ्लोएम के अंदर सीव ट्यूब्स, फ्लोएम पैरेन्काइमा और एल्बुमिनस सेल्स पाई जाती हैं और मेडुलरी रेज भी उपस्थित होती हैं। इनमें जब <clears throat> केंद्र में पिथ पाया जाता है, इसमें सेकेंडरी ग्रोथ भी होती है तने के अंदर, द्वितीयक वृद्धि भी पाई जाती है क्योंकि यहाँ पर कैम्बियम उपस्थित है, तो कैम्बियम से द्वितीयक वृद्धि यहाँ पर होती है और द्वितीय वृद्धि के फलस्वरूप यहाँ पर जो सेकेंडरी जाइलम है और सेकेंडरी फ्लोएम जो है उसका निर्माण यहाँ पर होता है और उसके साथ साथ ही इनके बीच में मेडुलरी रेस पाई जाती हैं। तो इसके तने में द्वितीय वृद्धि जो है वो द्विबीजपत्री तने के समान ही होती है और जो इंटरफेसिकुलर और इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम है वो एक चक्र बनाते हैं जो अंदर की ओर सेकेंडरी फ्लोएम बनाती है, बाहर की ओर सेकेंडरी फ्लोएम बनाती है और अंदर की तरफ सेकेंडरी जाइलम का निर्माण ये करती है। एनुअल रिंग्स बनते हैं जिनमें कि हम स्प्रिंग और ऑटम वुड जो है वो एकांतर क्रम में बनते हैं, एक दूसरे से स्पष्ट यहाँ पर ये हमको दिखाई पड़ते हैं। तो इस प्रकार जो तना है यहाँ पर इफेड्रा का वो इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है कि ये जो तना है ये द्वितीयक वृद्धि भी इसमें हो रही है और उसके साथ साथ ही ये जो पत्ती का मुख्य कार्य है <clears throat> प्रकाश संश्लेषण का, वो कार्य भी ये तने के द्वारा होता है। तो ये इफेड्रा का जो तना है उसका आंतरिक संरचना किस प्रकार की होती है इसके बारे में हमने आज बात की।